तोड़े वी डिस्कॉस अबाउट एक्सिडेंट अपना एक्सिडेंट के बार हम देखेंगे एक्सिडेंट क्या होता है एक्सिडेंट है जो एक अनेक्सपेक्टेड होता है मतलब कोई एक्सपेक्ट नहीं होता कि अपना एक्सिडेंट हो जाएगा एक्सिडेंट हो जाएग एक्सिडेंट एक्सिडेंट क्या होता है एक्सिडेंट has been defined as unexpected मलब केपन एक्सपेक्ट नहीं कर रहे और Unplanned कोई प्लान नहीं है और Unplanned occurrence विछ में इन्वाल्व इंजरी अगर एक्सिडेंट या कुछ होता है तो इससे involved injury होती है it also produce intent injury death और properly damage इसमें जो accident जिसका होता है उसकी death भी हो सकती है और injured भी हो सकता है basically अब आज home accident के बारे में पढ़ेंगे home accident और domestic accident are common in children and most of them are preventable जो home accident है और उसको domestic accident भी बोलते है जो mostly children में पैज आता है definition definition के अंदर अपन देखेंगे home accident की definition क्या होती है home accident defined as accidents which takes place in the home जो home accident होता है वो prayer home के अंदर होता है और immediate surrounding it includes all accident not connect with traffic, vehicle और spread जो home accident होता है वो home के अंदर बच्चा जैसे कोई बच्चा गिर गया मतलब रूफ से गिर गया बेबी safety मतलब home के अंदर मतलब रसोई के अंदर कुछ बच्चा कुछ उठा रहा है शाथ इस्टूमेंट या कोई तो उससे कोई injured नहीं हो जाए next उना पन देखेंगे इसके कारण क्या क्या हो सकते defective floor हो सकता है जो अपना floor है या उबड़ खाबर या उसमें कोई दिक्कत हो सकती है या उपकी लग कुछ किसी भी कारण हो जैसे जैसे bad lighting अगर जो lighting प्रॉपर नहीं है तो वीजन प्रॉपर नहीं हो तो बच्चा गिरने के chances है keep poison within reach of children जो poison है तो अपन जैसे घर में अपने waste room होता है या basement होता है तो वहाँ पर रखते है अगर बच्चा वहाँ तक पहुंच जाता है तो वो poison intake कर सकता है उसको पता नहीं है क्या चीज़ है और hiding stair of the floor जो floor है जो वहाँ से भी बच्चा स्टेर से भी गिर सकता है next अपने दिखेंगे type of common accident accident के common type क्या है drowning अलब कोई बच्चा जिसे पानी में डूब गया swimming pool है किसी गर में और किसी ने ध्यान नी दिया बच्चे पर तो बच्चा पानी के अंदर गिर गया तो उससे accident हो सकता है home accident burn हो सकता है जो बच्चा है अगर gas on air gas पर हाथ तक दिया कोई गरम चीज पकड़े तो बच्चे की skin जो है लिकत हो सकती बच्चे को by flame हो गया hot liquid हो गया electricity अगर कोई wire है या कोई switch है नीचे on है तो उसमें बच्चे ना गरम लिटादी तो उसको current लग सकता है crackles on fire workers हो सब्सक्राइब केमिकल्स कोई बच्चा केमिकल्स हाथ में लगा ले पोईजन जैसे drug हो सकता है इंसेक्ट साइड्स हो सकता है केरोसीन हो सकता है जो अपन घर में रखते हैं और बच्चा उसको आत लगा ले पी ले तो उसको बच्चे को दिक्कत हो सकता है फॉल्स हो सकता है बच्चा अगर गिर जाता है तो इंजरी फ्रोंब सार्फ और प्उंट इंजरी फॉमेड नाइफ हो सकता है अपने और फी शार्पेस्ट मेंट जैसे बाइट से अधर फार्मड़ इंजरी फॉंड अनिमल या कोई बाइट कर गया इनिमल और इंजरी हो सकती है बच्चे ड्रावनिंग फिर्स फोल अपन ड्रावनिंग डिसकस करें ड्रावनिंग क्या होती है ड्रावनिंग इस डिफाइन देथ फ्रॉम सफोकेशन कोस बाइद समस्टन ओफ दा वाटे इन टूवर ऑफ दे इन्सीडेंग अगर चुईष गंटे से ज्यादा बच्छा पानी के अगर बच्छा हुए पान तलाब में गिर जाए या रीवर नदी में गिर जाए तो उससे बच्छे की एक्सिडेंटल डैथ हो सकती है इसको रोकने के लिए पन क्या क्या कर सकते हैं प्रेवेंटेबल मेजर्स क्या होता है ड्रावनिंग में साइन शुड बी पोस्टेड इन एरिया ओफ नो हैजार्ड वाटर और वांप ओल्डर चिल्डन ओफ देंजर जो साइन है हजार्स होता है वाटर के उसको अपन चिल्डन से दूर रखें एडिक्वेट फेसिंग अदर सेल्फ हस्टिंग गेट रिस्टिक असस तो स्विमिंग पूल कुड नॉट बी डिदूस ड्राउनिंग जो पेरिंट है उनको एजुकेट करना जो चिल्डन अबाउट अफेक्ट हो दर ड्राउनिंग चिल्डन शुड बी टॉट अबाउट दबेसिक स्टेप ऑफ स्विमिंग एंड कॉल फॉर है जो चिल्डन उसको स्विमिंग कर अगर दिकत हो तो वह कॉल करके अपने हल्प के लिए बुला सके स्विम ओली इन एरिया ऑफ एडिक्वेट सूपर वीजन इस प्रजेंट इस ट्रेंट सैटिफाइड जो अपने स्विमिंग बचा कर रहा है तो उसको एडिकेट जो सूपर वीजन कर रहा है होना चाहिए फर्स्टेट केर क्या देंगे एफर्ट्स एट री वार्मिंग शुट भी इंस्ट एस पॉसिबल वैट क्लॉट्स वी रिमूट तो प्रिवेंट कंटिनियूस कंड़क्टिव हर्ट लॉट हीट लॉस अगर जो बच्चे के कपड़े गील हो गये तो उसको बच्चे को इसे प्रिवेंट किया चाहिए हीट लॉस है पुर्द विक्टिम इन प्रों पोजिशन फेस्टाउं तो मेक्शूर देट अर पास इंटो अब्स्ट्रेक्शन पुल दर तंग फोर्वर्ड रिज मिटल पार्ट फफ द बोड़ी विद हैं अरूंड बैली देस् तू ड्रेन वाटर फ्रॉं लंग्स गिव आर्टिफिशल डेस्पीश अंतिल डेस्पिरेशन कम इन नॉर्मल नेक्स्ट अपन पढ़ेंगे बन बन क्या होता है बन इस इंज्री कोज बाइद हीट हो सकता है हीट के द्वारा कोल्ड एलेक्टिसिटी केमिकल लाइट रडिय बर्न फ्रॉम दे स्टीम हो सकता है होट बाद वाटर हो सकता है टिपर ओवर कॉफी कप या होट फूड या कुकिंग फूड कुछ भी हो सकता इन में से कॉंटेक्ट अन फ्लेम होट अब्जेक्टिव इस स्टोल फायर प्लेस कुलिंग आयन कोई भी गरम चीज बच्चा इ इसमें फ्लेम निकल टी जैसे आयरेन पकड़ ली बच्चे ने तो बच्चे को बर्न हो सकता है केमिकल बन फ्रॉम दे स्वालेंग थिंग लाइक ड्रेंग क्लीन वोद बैटरी स्पिंग एम केमिकल सच एस ब्लीज इन्टु दे स्किन अगर कोई भी केमिकल पार्ट अगर इलेक्टिक बन से इलेक्टिक कोई एस्टिक फिंगर अब्जेक्टिव एक्टिक इसके अंजर बच्चे को एक्सपोजर हो सकता है इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे ऑफ माइनर बन एंड इसकाल्प्स का अगर जो बच्चा है उसका जो इन्जर पार्ट उसको स्लोली स्लोली रन इमर्ज हो रहा है तो 10 मिट के लोंगर पेन परसिस्ट हो सकता है 2.Dress the area with clean style material 3.Give plenty of oral fluid 4.Do not use adhesive dressing 4.Do not apply cotton pad 5.Do not break blister from loose skin pfff any 5.Minagement of serious burn and scalp 5.Keep the victim 5.Lay down with comfort 5. 1947 जेखिदा बच्चे को i अगर बच्चे ने कोई भी रिंग या वाच या कंस्टिक्टेट क्लोट कोई भी कपड़े टाइट कपड़े पहने तुमको दूस करना है फॉर फेशल बन मेक अ मास्ट ग्लीन ड्राई स्टराइल मैटेरियल एंड होट कट होल नोस माउथ एंड आइज इमोबिलाइज बैदली ब्लंक लिंब इफ ब्रीफिंग इस्टॉप गीवन रिससिटेशन अगर ब्रीफिंग इस्टॉप होगी तो पेशेंट को रिससिटेशन सीप्यार इस्टॉप इस विक्तम इस कॉंसियस गीव सिप उफ वाटर ओ फ्र लोशन और ओइंटमेंट तो इंजरी पेशेंट इस्टॉप रिमूब फ्रॉम दा ओफन एजेंट ओफ पुट आउट दा फ्लेम बाइनी मीन्स अविलेबल प्रेवेंशन कैसे कर सकते हैं अरेंज दा ओपन कोकिंग लैप्स इन प्लेस अवे फ्रॉम दाविंड अगर जो घर के अंदर ओपन कोकिंग है अपने तो उसका जो विंड है जो खिड़की है उसको पच्चे को दूर रखना है कि आलवेज क्लोज दावाल ओफ दागैस श्लेंडर आफ्टर यूज गैस श्लेंडर यूज करने बाद में उसके वाल को क्लोज कर देना कीप केरोसीन और इंप्लमेट्री मैटिरियल अवे फ्रॉम दाफायर सोर्स जो भी आंग मतलब मैटेरियल है केरोसीन और इंदर कीप दाफायर मैचबोक्स अवे फ्रॉम दाचिल्डर इच अगर जो मैचबोक्स है वो बच्चे से दूर होना चाहिए उसके मतलब वो पहुंच नहीं पाए मांता कैसा करना पोईजनिंग नेक्स्ट टेकिंगा सबस्टेंग इस इंजिरियूस तो हैल और कैन कॉस्ट हाथ कंच पोई कंटेंग रॉइनर हो दो compat के लिए जिसे उपने पेशेट को सकती है पूजम के लिए bring to hospital immediately collect the maximum data from reliable sources prescribe any suspect material like a bottle container pills and liquid for information to treat doctor if the victim has vomit collect the vomit which can give some about type of poison ingestion अगर बच्चे ने वोमिट कर दिया है तो उस वोमिट को पता लग सकता है कि इसने क्या खाया है false मतलब कोई बच्चा गिर जाता है certain age group among children are more prone to certain type of falls मतलब जीडर ने वो अलग अलग तरसे जैसे बैट से गिर सकता है stairs से गिर सकता है और बी जगे से बच्चा for example infant are more likely to fall from furniture while toddler are more likely fall to window older children sustain more fall related injury from the playground equipment slip and fall can be normal part of growing up for example when a child is learning to walk may fall are not serious but may simply result is blum or brush other may result in fracture cut or head injury preventive prevention कैसे करेंगे keep the crib of the when the infant are sleeping always be with the child while climbing and stairs keep the door close injury from sharp or pointed instrument child are most prone to get injury from instrument like knife blade and other kitchen appliance जो चिल्रन है जो मोर प्रोन होता है नाइफ के ब्लेड अधर कीचन अप्लैंचे दूर रखना चाहिए बचो preventive measures keep always all sharp instrument away from reach the children bites and other injury from animal insects bites such as those which and be and injury by animal like cows caught dogs also common most of these injuries are poisonous and require serious medical treatment snake bite are also common a serious accident common management for domestic accident मतलब अपने common management क्या कर सकता है domestic accidentally the drowning patient should call for help जो patient होता है drowning patient होता है उसको call for help के लिए अपने को बुला सकता है through a rope the victim to hold the escape clear the airway by abdomen to get out water through mouth in case of fire advice the client to roll on the ground so as extreme the flame advise the victim not to rub the burn area administer antidote in case of poison ingestion अगर बच्चा को इंजेशन पोजिजन कर देता उसको antidote doctor द्वारा prescribe किया जाता है in case of fall clean the injury area with soap and running water अगर बच्चा गिर जाता है जहां इंजरी हो जाती इस एरिया को soap and running water से साफ करना चाहिए एपलाई आइस पेक तु अरेस्ट ब्लीडिंग जांब ब्लीडिंग हो रही है महाँ पह आइस पेक को आपन यूज कर सकते हैं if fracture is suspected immobilize and affected area preventive and home accident keep the floor clean and dry to avoid sleeping मलब अपना जो फ्लोर है गर का वो कीप मलब साफ सुतर आना चाहिए और गिला नहीं होना चाहिए do not allow to touch the electrical fitting and the wet hand अमने गिला अच्छे electrical switch है किसको only करना चाहिए fix the electrical plug without reach the child जो भी electrical plug लगावा है अपने वो बच्चे की पहुंच से दूर होना चाहिए या उपर होना चाहिए ज्यादा keep the electrical cookers and other household appliance without the reach of children जो भी electrical cookers वो भी है उनको बच्चों की पहुंच से दूर होना चाहिए turn off the gas stove when is used the fresh property cooked item is avoid keep sharp estimate away from the reach the child immunize all domestic animals अगर घर में कोई भी जान वाल है तो वो immunize होना चाहिए उसकी प्रोपर अपने को पता होना चाहिए उसका immunization का बहर उसको immunize करते होना चाहिए provide stomach wash immediately increase the poison ingestion in case of bite clean the area with carbolic soap and running water and cover with the tight bandage in case of snake bite a constrict bandage should be applied on above the ingested site chemical like drug oil pesticide extra etc should keep away from the reach to children do not keep flame material near to flame in case of fracture immobilize the area the shifted to the hospital avoid necessary movement in case of suspected fracture in case of electrical shock cut off the power before touch the victim अगर electrical कोई shock हो जाता है तो पहले man switch उसको बंद करना चाहिए फिर फिर उस बंदे को हाथ लगना चाहिए यूज ड्राइव और पीस डिटेड मस्ता ग कि एट्लींट को के बाड़े में पड़ा है अपने होम एक्सिडेंट बड़ा कि बच्चे को कैसे अपन प्रिवेंट कर सकते हैं जो भी अपने एप्लाइक एप्लिकेंट्स यूज करकर थेंक